बहुत दिन बाद हमारे पास एक पार्सल आया हुआ है चाइना से तो हम देखेंगे कि इसके अंदर कौन सा पार्सल हमें भेजा गया है और इस पार्सल के अंदर जो भी सामान होंगे उस सामान को हम कैसे इस्तेमाल करेंगे, सारी जानकारी आपको दूंगा। तो इस बॉक्स को खोलने से पहले हम एक बार देख लेना चाहूँगा कि इसके अंदर हमें कौन कौन सा सामान भेजा गया है और कितने क्वांटिटी में है इसके अंदर। तो ये जो आप बिल देख रहे होंगे ये इनवॉइस टाइप का है। इस, इसके अंदर टोटल छः सामान है। सेवन इंच एलसीडी मॉड्यूल है, ten pin one M M interface L V D S cable है, अडेप्टर बोर्ड है, H D L U S B है, एस डी कार्ड है, कुरियर चार्जेस, यानी कि टोटल पाँच चीज़ें है इसके अंदर और कुरियर चार्जेस ये अलग से है। तो हम बॉक्स को खोलते हैं और खोलने के बाद आप देखिए बॉक्स का पैकिंग जो है बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। चाइना से हमारे पास जितने भी सामान आते हैं उनका सामान अच्छा हो या ना हो, लेकिन उसका बॉक्स जो है बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से होता है। उसके नीचे आप देखिए यहाँ पे हमें तीन चीज़ देखने को मिल रहा है। ये शायद यहाँ पे रखना था लेकिन वहाँ पे चला गया है। तो यहाँ पे हमें तीन चीज़ें देखने को मिल रहा है, जो कि एक यूएसबी है, ये एफ एफ सी केबल है जो कि इंटरफेस के लिए है, और एक मेमोरी कार्ड भी यहाँ पे दिया गया है जो कि कैमरे में लगा होता है वो मेमोरी कार्ड। उसके साथ यहाँ पे एक बड़े सा U S B to U S B cable यहाँ पे दिया गया है। इन सारे सामान को रखता हूँ बाहर। उसके बाद देखता हूँ कि इसके अंदर और क्या क्या है। यहाँ पे एक कनेक्टर भी दिया गया है, पता नहीं ये कहाँ पे काम होंगे, लेकिन ये अलग से दिया गया है। इसको भी मैं रखता हूँ साइड में। उसके बाद देखता हूँ कि इसके अंदर क्या है। ये दोस्तों इस बॉक्स का हमारा मेन पैकेजिंग, जो कि एक सेवन इंच का एलसीडी डिस्प्ले है, जो कि टच स्क्रीन है, यानी कि इसके अंदर जो भी आप काम करोगे वो सारे के सारे टच स्क्रीन के ज़रिए कर सकते हो। और ये कहाँ पे इस्तेमाल होंगे ये भी मैं आपको आगे आने वाले दिनों में बताऊंगा, और इसके ज़रिए मैं बहुत सारे प्रोजेक्ट्स भी बना के आपको दिखाऊंगा। और अगर आप चाहते हो कि इसके अंदर क्या हम इसको टच स्क्रीन वाला टीवी बना सकता हूँ कि नहीं, इसके ऊपर भी वीडियो आएंगे, क्योंकि अभी तक हमने इसको टेस्ट नहीं करा हूँ, सिर्फ हमने इसको अभी अभी आपके सामने ही देख रहा हूँ। आप जैसे देख रहे हो वैसे ही हम देख रहा हूँ। पीछे के साइड बहुत सारे कनेक्शन दिया हुआ है, एक बर्जर भी है, मेमोरी कार्ड डालने का भी यहाँ पे जगह दिया गया है, और भी बहुत सारे फंक्शन इसके अंदर दिया दिया गया है। अभी फ़िलहाल मैं आपको बताने जाऊंगा कि इसके अंदर आखिर किस टाइप का पार्ट्स है, ये आपको दिखाने के लिए आज मैं दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले तो मैं इसको बाहर निकालता हूँ, और बाहर निकालने के लिए ये जो पैकेजिंग होता है इसको हमें रिमूव करना पड़ेगा। और रिमूव करने के बाद ये हमारा एलसीडी स्क्रीन है, तो इसके ऊपर प्रोटेक्टिव फिल्म भी दिया है ताकि ये हमारा सेफ रहे। तो इसको हम बाद में उठाएंगे। सबसे पहले इसका वजन जो है बहुत ही ज़बरदस्त इसका वेट है, आपको मेजरमेंट करके दिखाता हूँ इसका वेट कितना है। उसके बाद इसको हम चालू करके भी आपको दिखाऊंगा कि ये हमारा मॉड्यूल काम कैसे करेंगे। यहाँ पे देखिए इसका जो वजन है वो हम ग्राम में चेक करेंगे।
यहाँ पे देखिए इसका जो वेट है 259 ग्राम है, जो कि काफ़ी इसका ज़्यादा ही वजन है। तो इसको मैं साइड में रखता हूँ। उसके बाद इसको मैं पावर ऑन करके दिखाता हूँ कि आपको ये इंटरफेस और ये एलसीडी मॉड्यूल आपको दिखेंगे किस तरीके से और इसके अंदर जो भी इंटरफेस है हमें कैसे देखने को मिलेंगे। और इसके बारे में जो भी जानकारी होते हैं सारे जानकारी आपको धीरे धीरे आगे आने वाले दिनों में प्रोजेक्ट के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। तो मैं थोड़ा सा एक हिंट दे देता हूँ दोस्तों, आप इस एलसीडी को लगा के आप अपने मर्जी से कहीं पे भी लगा सकते हो, चाहे आप इसके ज़रिए आप अपने घर का एसी, फ्रिज, बल्ब, फैन इन सारे चीज़ को कंट्रोल करना चाहते हो टच स्क्रीन के ज़रिए, वो भी आप कर सकते हो। उसके अलावा आप अपने दीवार पे एज ए सिक्योरिटी सिस्टम के लिए भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। उसके अलावा भी आप इसके ज़रिए और भी बहुत सारे तरह तरह का काम कर सकते हो, जैसे एटीएम के अंदर होते हैं वो सारे काम इसके अंदर प्रोग्राम करने के बाद आप कर सकते हो अपने मर्जी से। आप चाहे तो इसके अंदर से जो फ़ैन का स्पीड है वो भी आप कंट्रोल कर पाओगे। वो सारे कैसे कर पाओगे आपको आगे आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे, क्योंकि आज ये जो वीडियो है दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ आपको इसका इंटरफेस देखने को मिलेंगे, क्या चीज़ और किस तरीके से इसको ऑपरेट होता है वही आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन इसके ऊपर अगर आपको आगे आने वाले दिनों में एडवांस प्रोजेक्ट आपको देखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। नीचे जो रेड बटन दिख रहा है उसके ऊपर प्रेस करके और उसके साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है उसके ऊपर भी प्रेस करके रखिएगा। इसके ऊपर अगर आप एडवांस प्रोजेक्ट आईओटी प्रोजेक्ट देखना चाहते हो तो चलिए अब मैं इसके अंदर पावर देता हूँ और उसके बाद देखता हूँ कि आखिर ये हमारा एलसीडी मॉड्यूल दिखने में इसका इंटरफेस कैसा लगता है। तो इसके अंदर पावर देने के लिए हमें जो करना होगा कि इसके अंदर हमें ये जो यूएसबी हब है या यूएसबी जो मॉड्यूल है इसको हमें कनेक्ट करना पड़ेगा। इसके लिए ये जो एफएफसी पत्ती हमें दिया गया है इसके ज़रिए, तो मैं इसको बहुत ही सावधानी के साथ बाहर निकालता हूँ। ये रहा। उसके बाद एक साइड हम लगाएंगे इस मॉड्यूल के साथ, जो कि हमारा ये यूएसबी मॉड्यूल है, इसके अंदर लगाया। उसके बाद इसको मैंने लॉक कर दिया। उसके बाद दूसरे जो साइड है, इन दूसरे साइड को हम लगाएंगे। यहाँ पे एक कनेक्टर दिया हो गया है, सेम कनेक्टर, तो यहाँ पे हम लगाएंगे। उसके बाद इसको भी हम लॉक कर देंगे। और यही कनेक्टर हमें एक एक्स्ट्रा दिया गया है, अगर इन फ्यूचर में ये कनेक्टर ख़राब हो जाए तो हम इसको लगा सकते हो यहाँ पे, इसीलिए एक एक्स्ट्रा दिया गया है। तो इसको मैं संभाल के रख दूंगा ताकि इन फ्यूचर में अगर जब भी कोई भी प्रॉब्लम होंगे कनेक्टर के साथ, इसको मैं उठा के यहाँ पे लगा दूंगा। तो इसको पावर देने से पहले आपको कुछ इस मॉड्यूल के बारे में बताना चाहूँगा कि ये मॉड्यूल दोस्तों DWIN company का है, जो कि चाइना का बहुत ही leading smart display manufacturing company है। अगर आप इस टाइप का मॉड्यूल या इस टाइप का डिस्प्ले आप परचेस करना चाहते हो तो DWIN का आप जो है वेबसाइट पर जाके आप परचेस कर सकते हो। और अगर आप आउट ऑफ इंडिया से हो तो आप जो है अली एक्सप्रेस से भी परचेस कर सकते हो, लेकिन इंडिया में अली एक्सप्रेस बैन है, इसलिए इंडियन जो कंज्यूमर है उसके लिए ये बैड न्यूज़ है। लेकिन अगर आप इंडिया में रहते हैं तो DWIN का जो ऑफिशियल साइट है वहाँ से आप ये जो सेवन इंच का डिस्प्ले, फोर इंच का डिस्प्ले और भी बहुत सारे अलग अलग मॉडल का या अलग अलग साइज का डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाएंगे। आपको टच स्क्रीन में डिस्प्ले देखने को मिल जाएंगे। तो आप में से किसी को भी आपको अगर ज़रूरत हो इस तरह का डिस्प्ले तो आप जाके डायरेक्टली DWIN company के वेबसाइट से परचेस कर सकते हो। तो चलिए अब मैं इसके अंदर पावर देता हूँ और पावर देने के लिए अब मैं इसके अंदर ये जो हमें एक यूएसबी केबल दिया गया है, इन यूएसबी केबल के ज़रिए मैं पावर दूंगा और आपको देखने को मिल जाएंगे इस डिस्प्ले के अंदर क्या भी चल रहा है। और दोस्तों इस डिस्प्ले के आर्डिनो के ज़रिए भी आप प्रोग्राम करके बहुत सारे अलग-अलग टाइप का प्रोजेक्ट बना सकते हो, जो कि आपको आगे आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे। तो इसके लिए मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। उसके बाद जो है फाइव वोल्ट का हमें एक अडेप्टर चाहिए और अडेप्टर को हम लगा देंगे एसी लाइन पर। ये मेरे पास एक फाइव वोल्ट का अडेप्टर है जो कि मोबाइल चार्जर है, तो इसके साथ मैं इसको कनेक्ट करता हूँ और कनेक्ट करने के बाद मैं इसके अंदर पावर देने के लिए एसी लाइन के साथ कनेक्ट करता हूँ। उसके बाद मैंने स्विच प्रेस करा और स्विच प्रेस करने के बाद जो है ये देखिए दोस्तों डिस्प्ले पे लाइन आ चुका है, लेकिन आपको देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन आप जब मैं इसको टेढ़ा कर रहा हूँ, आप देखिए इसके जो बैकलाइट है वो बैकलाइट जल गया है। और ये बैकलाइट जलने का कारण यही है कि हमने अभी तक इसके अंदर कोई भी प्रोग्राम नहीं करा हूँ, इसलिए इसके जो डिस्प्ले है इस डिस्प्ले पर कुछ भी नहीं देखने को मिल रहा है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, मेमोरी कार्ड जो इसके साथ मिला था उस मेमोरी कार्ड के ज़रिए इसके अंदर हमें प्रोग्राम डालना है। तो चलिए मैं एक प्रोग्राम जल्दी से तैयार करके इसके अंदर डाल के आपको दिखाता हूँ कि कैसे ये आपको दिखेंगे। तो डिस्प्ले को फर्स्ट टाइम ओपन करने के बाद जो इंटरफेस है हमें कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है, जो कि चाइनीज़ लैंग्वेज में सारे कुछ लिखा हुआ है, आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा। तो अभी फ़िलहाल मैं डिस्प्ले को उल्टा करके रखा हूँ, तो इसको मैं रोटेट कर लेता हूँ और यहाँ पे कुछ टच हो गया, यहाँ पे कलरिंग जो हो रहा है। और बाकी जो सारे जो दोस्तों है इसका जो भी फंक्शंस होंगे, आप कैसे अपने काम पर इसको इस्तेमाल कर पाएंगे, सारे जानकारी आपको धीरे-धीरे आगे आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे। अभी ये जो वीडियो है मैं आपको दो तीन बार पहले भी बोल चुका हूँ और अभी भी बोल रहा हूँ कि यहाँ पे देखिए इसके ज़रिए आप कितने सारे काम को कर सकते हो। यहाँ पे इसका ब्राइटनेस भी दिया हुआ है, इसका आप सारे जो वाईफाई के साथ भी कनेक्ट कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपको इसके अंदर मॉड्यूल लगाने पड़ेंगे। आप इस डिस्प्ले के ज़रिए Arduino, Node M C U, LattePanda, Raspberry Pi इन सारे बोर्ड्स के साथ कनेक्ट करके आप एडवांस प्रोजेक्ट बना सकते हो, जो कि आपको बड़े डिस्प्ले के अंदर दिखाई देंगे। तो ये जो आप इंटरफेस है ये दोस्तों आप देख रहे होंगे, ये इंटरफेस आप अपने मर्जी से इसको बना सकते हो, सिर्फ यही इंटरफेस आपको देखने को अभी जो मिल रहा है। लेकिन इसके ज़रिए एक सॉफ्टवेयर मिलती है, इसका जो ऑफिशियल साइट है DWIN global करके, उसके अंदर आपको इसका इंटरफेस बनाने का सॉफ्टवेयर भी मिल जाएंगे। और वो सॉफ्टवेयर कैसे इस्तेमाल करके आप अपने मर्जी से इसका इंटरफेस, यानी कि अभी जो डिस्प्ले पे देख रहे होंगे इसको कैसे बनाया जाता है, आगे आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे। और इसके जरिए आप टेम्परेचर भी देख सकते हो, यानी कि देख पाओगे अगर इसके साथ आप सेंसर वगैरह लगा दोगे तो सारे चीज़ आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देखिए मतलब अभी जो है इसका जो लैंग्वेज है, ये लैंग्वेज भी हमें चेंज चेंज करने के बाद ही सारे चीज़ जो हमें पता चलेंगे। यहाँ पे देखिए सारे चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। तो अभी जो ये डिस्प्ले के अंदर जो फर्मवेयर फ्लैश करा हुआ है आप यहाँ पे देख सकते हो, फर्मवेयर भी आप इसके ज़रिए फ्लैश कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में बस आपको दोस्तों इतना ही बताना चाह रहा था कि ये जो डिस्प्ले है इस डिस्प्ले के ज़रिए आप किस किस तरीके से काम कर सकते हो, इसका आइडिया आपको देना चाह रहा था। और वाकई में हमारे को जो चाइना से ये डिस्प्ले भेजा है आगे हमें कितना काम आएंगे इसी के बारे में। तो अगर आप आगे आने वालों दिनों में इस डिस्प्ले के ज़रिए अच्छे अच्छे एडवांस प्रोजेक्ट, आईओटी प्रोजेक्ट देखना चाहते हो तो हमारे साथ जुड़े रहिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों।
और अगर आप इस डिस्प्ले को परचेस करना चाहते हो तो सारे जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जिसको भी ज़रूरत है वो आप परचेस कर सकते हो। तो मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा कि अभी इसको मत खरीदिएगा, आपको अगर ज़रूरत हो तो भी आप मत खरीदिएगा, क्योंकि जब तक मैं इसको टेस्ट ना कर लूँ अच्छे से तब तक इसको मत खरीदिएगा। मैं इसको सबसे पहले तो टेस्ट करूँगा और देखूँगा कि ये काम अच्छे से करता है कि नहीं। मैं इसको टीवी बनाने की भी कोशिश करूँगा और देखूँगा कि अब आके मैं Touch Screen display के ज़रिए टीवी बन रहा है कि नहीं। तो वो सारे देखने के बाद भी आपको पता चल जाएगा कि आपको ये डिस्प्ले लेना चाहिए या नहीं। तो बस इतना ही दोस्तों आज के इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the best.